हाँ जी, राम राम, जय माता दी, कैसे हो आप सभी? यहाँ पे मैंने मसाला चॉप कर लिया है। सबसे पहले आप आज की वीडियो की शुरुआत कर रहे हैं सब्जी से। <laughs> सब्जी बना रहे हैं बंद गोभी। और बंद गोभी जैसा कि मुझे बताया भी है कि बंद गोभी खाना आ, कविता दी बोल रहे थे कि इसमें क्या होता है, जैसे कोलेस्ट्रॉल के लिए या ऐसी चीज़ों के लिए हरे पत्तेदार सब्जियाँ मतलब कोई भी हो चाहे वो खानी। तो तेल यहाँ पे मैंने रखा है गर्म करने को और मैंने मेथी दाना डाला। और हाँ, आप लोग बताना वहाँ पे मौसम कैसा है आप सबके, और सभी लोग आप ठीक ठाक हैं ना? माता रानी से दुआ करेंगे आप अच्छे रहें, सभी अच्छे रहें जो भी हैं। और यहाँ पे ये कड़ी पत्ता डाल रही हूँ मैं, बहुत सारा कड़ी पत्ता लेके आई थी। इस बार जब शानू को लेने गई थी ना तो मैंने आमा को बोला था कि ये कड़ी पत्ता वहाँ पे बहुत होता है, हमारे यहाँ नहीं होता, तो वो लेके आई थी और उन्होंने सुखा दिया था, तो भरी बोरी लेके आई हूँ मैं, एक बहुत बड़ी बोरी है उसको लेके आई हूँ। और कड़ी में डाल लो, सब्जी बना लो, चटनी बना लो, इसका कुछ भी बना लो, बहुत ये और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है जो कड़ी पत्ता होता है ना, इसमें बहुत सारे गुण पाए जाते हैं। और यहाँ पे मैं एक प्याज डाल रही हूँ, बाकी मैंने जो मसाला अदरक लहसुन और मिर्च ये चॉप किए थे। और जल्दी हो जाता है आजकल मेरा काम, जैसे वो चॉपर आया है, सोनू दी ने हमें भेजा था, तो ये देखिए। और चूल्हे का बना खाना ना वैसे भी बहुत टेस्टी होता है। तो अभी बस सर्दियों सर्दियों में ज़्यादा मैं चूल्हे का इस्तेमाल करती हूँ, बाद में गर्मियों में फिर मैं गैस का ज़्यादा <laughs> उपयोग करती हूँ, क्योंकि गर्मी लगती है चूल्हे के पास और काम से भी आते हैं तो फटाफट से जो है गैस पे बनाना मैं बेहतर समझती हूँ जल्दी जल्दी। और अब मैंने यहाँ पे डाल दिया है ये अदरक लहसुन वाला जो भी ये पेस्ट किया था वो डाल दिया है। और चूल्हे को तो रोज़ लिपो, रोज़ रोज़ लिपना पड़ता है, मतलब लिपो क्या, लेकिन ये फिर भी वैसा ही हो जाता है, क्योंकि खाना बनेगा तो दिखती बात है कि गंदा तो होगा ही, है ना। तो ये देखिए, और काफ़ी अच्छी जो आंच लगी, और मैंने दोबारा से चूल्हे को ना थोड़ा सा डेकोरेट किया था। और नमक भी मैं इसी में डाल देती हूँ सब्जी में ही, और हल्दी भी डाल रही हूँ। ये देखिए हल्दी भी डाल दी। बाकी अभी आगे मतलब अभी भी हमारी इतनी ठंड है ना, सुबह सुबह तो बहुत ज़्यादा ठंड है। और अंजुम दी हैं, जो अंजुम अफसाना दी एमपी से आए हैं शिमला घूमने, और वो हमसे मिल नहीं पाए क्योंकि आज वो निकल जाएंगे चंडीगढ़ के लिए, बारह को वहाँ से वो निकल जाएंगे अपने एमपी के लिए। तो अफसोस रहेगा मुझे इस बात का कि मैं उनसे किसी कारण की वजह से नहीं मिल पाई, नहीं मिल पाए हम, और उनके पास भी टाइम नहीं था इतना। तो बोल रहे थे हमें बहुत अच्छा लगा और उन्होंने मुझे काफ़ी सारे क्लिप्स भेजे हैं, तो वो भी मैं आपको ऐड करूँगी किसी दूसरी वीडियो में। शिमला में उन्होंने बहुत एंजॉय किया, बहुत अच्छा वो गाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये गोभी डाल दी है और ये मुझे कविता दी ने बताया था कि ये बंद गोभी जैसे खानी चाहिए, मुझे कोलेस्ट्रॉल या ये प्रॉब्लम है। ये तो हरी पत्तेदार सब्जियाँ तो सभी को खानी चाहिए, है ना, मेरे ख्याल से। तो चलिए अभी आपसे बहुत सारी बातें करेंगे और बस अब इसको ऐसे ही हम पका लेंगे। पानी नहीं लगाती मैं कभी भी बंद गोभी में, पानी लगाने के बाद मुझे वो टेस्टी नहीं लगती, उसका टेस्ट ख़त्म हो जाता है। इसलिए मैं कभी भी बंद गोभी में पानी, क्योंकि ये खुद ही पानी छोड़ देती है। कुछ सब्जियां ऐसी होती है जिनमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती। ठीक है, चलो अब थोड़ी सी बातें कर लेते हैं।
रात के <laughs> शाम की नहीं, रात के सात बज रहे हैं। और देखो हनी के पापा कहाँ गए थे, वो नीचे से लाइट आ रही है ना, ये पार का उशड़ में गए थे प्लेटें चढ़ाने, जो प्लेटें लेके आए थे ना डंगा देने को वो। और ये देखो नीचे से आ रहे हैं इतने अंधेरे में, बिल्कुल अंधेरा हो चुका है। और ये सामने का व्यू आप देख सकते हैं, ये देखो इतने अंधेरे में आए पार से। चढ़ाई आए तुझे बोला मैं पार ही आऊँ ना। ये देखो अच्छा गेट गेट वाले बोल देना मैं। ये देखो नीचे से आ रहे हैं इतने अंधेरे, और कुत्ते भौंक रहे हैं। कुत्ते इसलिए भौंकते हैं कि उनको एहसास हो जाता है कि कोई कौन आ रहा है इतनी रात को। तो ये देखो, ये देखो मैं जूम कर रही हूँ और आपको दिख रहे हैं साफ। अंधेरे में भूत ही लगते हैं इंसान, <laughs> डर भी लगता है। और मैं दिखाती हूँ आपको, मैंने फ़ोन रखा है उधर अपलोडिंग को, आ, दूसरा फ़ोन आज मैं दूसरे में शूट कर रही हूँ। ये देखो यहाँ पे, ये देखो हो गई अपलोड। हाँ हो गई अपलोड। ये जा रहे हैं देखो, रात के सात बज के दस मिनट।
हाँ यार बड़ा ढाई सौ।
हाँ चल जा तो ठीक है।
बोलो ना गुणा करो भाई। मैं।
हाँ जी, राम राम, जय माता दी, कैसे हो आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। और आज है दस तारीख, हाँ दस फरवरी है आज। सबसे पहले तो किसी का जन्मदिन होगा, किसी की एनिवर्सरी होगी तो हैप्पी एनिवर्सरी और हैप्पी बर्थडे किसी का भी होगा हमारे यूट्यूब फैमिली में से, तो उन सभी को बहुत सारी बधाइयाँ। और माता रानी आप सभी को बहुत सारी खुशियाँ दे। और अब आते हैं, थोड़ी सी बात करूंगी आपके साथ यहाँ पे। और अब आते हैं अ, पिछले कल, हाँ पिछले कल नौ तारीख को एक फिर से हमारे एक लॉस हुआ, राजीव कपूर जी जो अब इस दुनिया में नहीं रहे। मैंने भी इतना ही सुना कि हार्ट अटैक आया उनको और वो मतलब छोटे थे, है ना, सबसे छोटे थे, इतना मुझे, हाँ छोटे थे शायद सबसे। तो भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, यही हम भगवान से दुआ करते हैं, प्रे करते हैं कि उनको शांति दे, वो जिस भी दुनिया में रहें खुश रहें। और उसके बाद सेकंड बात मैं यहाँ पे करना चाहूँगी, हमारे उत्तराखंड चमोली में जो मैंने यूट्यूब पे ही देखा मैंने, उत्तराखंड चमोली में जो भयंकर तूफान, वो ग्लेशियर फटा है ना, ग्लेशियर बोल रहे थे ना कि ग्लेशियर फटा, तो बहुत दुख की बात है ये कि पता नहीं क्या भगवान चाह रहा है और क्या मतलब एक बीमारी ख़त्म नहीं होती, एक प्रॉब्लम ख़त्म नहीं होती, उतने को दूसरी आके खड़ी हो जाती है। तो बहुत दुख हुआ। और मुझे अभी मैंने ये नहीं देखा, अभी मैं देखूंगी अभी न्यूज़ की, वहाँ पे कल देखा था मैंने, हाँ तीस लोग जो वो टनल में फंसे थे, तो वहाँ से कोई होगा चमोली गांव से, गांव की ये घटना है शायद। तो जो लोग वहाँ पे फंसे हैं वो छूट गए हैं कि नहीं छूट गए हैं, मुझे कमेंट कमेंट करके बताना, मैं भी देखूंगी, यूट्यूब पे देखूंगी। और मतलब दुआ करते हैं कि सुरक्षित रहे, आगे कोई और नुकसान ना हो। और ज़्यादा जानकारी मुझे नहीं है, लेकिन मैं भगवान से आप लोगों से भी यही कहूँगी कि आप भी दुआ करना, प्रे करना। कहते हैं, सुना है सिर्फ कि ये जो प्रलय आया है, ये केदारनाथ 2013 में जो आया था ना, केदारनाथ में भयंकर बाढ़ जो भी था कुछ भी था, उससे भी ज़्यादा ये भयंकर है, ऐसा सुनने में आ रहा है। मैंने वीडियो भी देखी, मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए यहाँ पे देख के ही, कितना भयंकर वो तूफान था, कितना भयंकर वो मतलब वो चीज़ थी। तो बहुत ज़्यादा जो है इस बात से दुख हुआ। मैं सोच के कहीं उसके किनारे कोई ना, वो ना एक बड़ा जैसा नाला था ना, उससे जा रहा था वो, और वहाँ से ग्लेशियर टूटा, कैसे टूटा भाई, क्या होता है, हमें इस चीज़ों की नॉलेज नहीं है कि तापमान पता नहीं जब बढ़ जाता है क्या है क्या नहीं है। और इस बार बारिशें भी बहुत कम हुई है ना, आप लोगों ने भी देखा होगा बारिशें बहुत कम हुई, लेकिन भगवान हमारे पता नहीं कौन सी परीक्षा लेना चाहता है। बस यही कहूँगी, इन सब चीज़ों को देखते हुए यही बोलना चाहूँगी कि कैसी दुश्मनी, काहे की दुश्मनी? और लोग पता नहीं कौन सी घड़ी ये वहाँ पे हुआ है, ये पता नहीं जहाँ जहाँ पे भी हम रह रहे हैं, कोई पता नहीं कि, कि कौन बात कहाँ पे कब घटित हो जाए, इस चीज़ का कोई भरोसा नहीं है। तो मैं बस इतना ही बोलूँगी कि अपने काम कीजिए, जितने भी हमारे काम है घर गृहस्थी के, जॉब है जो भी, बाकी फालतू की बातें छोड़ दीजिए, भगवान का नाम लीजिए, ताकि मरते टाइम भी हमें जो इतना दुख ना हो कि हम जा भी रहे हैं ये दुनिया छोड़ के, तो ये कि हमने आज चलो ठीक है, हमने किसी का बुरा नहीं किया है। इतना मन में सुकून होना चाहिए, इतना मन में ये होनी चाहिए। बाकी बोलने वालों को जो बोलता रहता है उसको बोलने दो, लेकिन बस अपने भगवान का नाम लो, अपने अपने घर को। और अगर हमारे आसपास कोई ऐसा लगता है कि इसको ज़रूरत है, यहाँ पे तो फ़िलहाल अभी कोई है नहीं, लेकिन फिर भी आ, मतलब जितना भी हमसे हो पाता है भगवान से दुआ करो, भगवान से प्रे करो कि भगवान पता नहीं ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्या है। और ये हम लोगों की ही कमियां हैं, ये हम लोगों के ही कर्म है, जो भी ये कर रहा है, प्रकृति के साथ हम लोग खिलवाड़ कर रहे हैं। कोरोना और अभी कुछ इससे पहले आपने देखा होगा कि कितने ज़्यादा जो घटनाएं भारत में हुई, कहीं भी हुई, दुनिया में कहीं भी ले लो आप, मतलब इंसान भूखा भेड़िए की तरह मतलब बन चुका है और कोई भी तरीका अपना रहा है, कुछ भी कर रहा है पैसे के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, कमाना छोड़ दिया है, खेतों को छोड़ दिया है या हर चीज़ को उन्होंने जो है छोड़ दिया है। तो ये बात बिल्कुल मैं ज़्यादा तो नहीं बोल रही हूँ, इसलिए मैं थोड़ा रुक रुक के बोल रही हूँ, क्योंकि हम वहाँ में इतनी वो नहीं है नॉलेज, जितनी भी है उतना बोल देते हैं, लेकिन लोग बहुत समझदार हैं, हम क्या समझाएंगे किसी को। बस इतनी रिक्वेस्ट है, मैं सभी बातों का छोटी सी बात यही बोलना चाहूँगी कि अपना काम करते हुए भगवान का नाम लीजिए, अपना काम कीजिए और फालतू किसी की बुराई, किसी की निंदा, किसी को लड़ाना, किसी को ये करना, बहुत देख रही हूँ मैं भी, वो छोड़ दीजिए। कोई भरोसा नहीं उसका कि कब कहाँ से बिजली गिर पड़े और कब किसी को जो है ये इन दुखों का सामना करना पड़े। तो चलो जय माता दी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, अपना ध्यान रखिएगा। आज आपको एक सरप्राइज़ है और वो सरप्राइज़ शाम के टाइम आपको मिलेगा। आज हमारे घर में कोई आने वाला है, तो वो सरप्राइज़ है, बहुत बड़ा सरप्राइज़ है। शाम के टाइम ज़रूर देखिएगा दूसरे चैनल पे, himachalivloggermadhuthakur पे, तो देखना ना भूले, ज़रूर देखिएगा, कोई आने वाला है, बहुत दूर से आने वाला है हमारे घर में, ठीक है। जय माता दी।